अब आइए नंबर तीन है डी ब्लॉक तत्व। डी ब्लॉक तत्व में है वे तत्व जिनमें अंतिम या विभेदी इलेक्ट्रॉन सबसे बाहरी कोश से एक भीतर के, अर्थात n माइनस वन कोश के डी उपकोष में प्रवेश करते हैं। कहां पर प्रवेश करते हैं? N माइनस वन कोश के डी उपकोष में अंतिम इलेक्ट्रॉन प्रवेश करते हैं, वो कहलाते हैं डी ब्लॉक तत्व। इनकी विशेषता होती है कि इनके सबसे बाहरी कोश में एक या दो इलेक्ट्रॉन होते हैं और उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास एन एस वन या एन एस टू होता है। उससे भीतर के कोश में <clears throat> नौ से लेकर अठारह तक इलेक्ट्रॉन होते हैं और उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, अब देखिए अगर सबसे बाहरी कोश ये एन है तो उससे भीतर का क्या हुआ? एन माइनस वन। तो सबसे बाहरी कोश में एक या दो इलेक्ट्रॉन होते हैं और उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास एन एस वन या एन एस टू होता है। उससे भीतर के कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास N minus one S two, N minus one P six और N minus one D one two ten, इतना होता है। समझ आया? एक बार फिर समझ लीजिए किस किन को कहते हैं डी ब्लॉक तत्व। वे तत्व जिनमें अंतिम या विभेदी इलेक्ट्रॉन सबसे बाहरी कोश से एक भीतर के कोश के डी उपकोश में प्रवेश करते हैं, वो कहलाते हैं डी ब्लॉक तत्व। सबसे बाहरी कोश में एक या दो इलेक्ट्रॉन और उससे भीतर के में नौ से अठारह तक इलेक्ट्रॉन होते हैं। सबसे बाहरी कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास N S one two two यानी एन एस वन से टू तक होते हैं और उससे भीतर के में N minus one S two, N minus one P six, N minus one D one two ten. समझ आ गया? दीर्घाकार आवर्त सारणी में वर्ग संख्या, देखिए वर्ग संख्या third B, fourth B, fifth B, sixth B, seventh B और 8th, इसके अलावा 8th के अलावा फर्स्ट बी और सेकंड बी, या आईयूपीएसी पद्धति के अनुसार वर्ग संख्या तीन, चार, पांच, छह, सात, और आपको मालूम है कि इसमें तीन वर्ग होते हैं आठवें में, तो ये हो जाएंगे आठ, नौ और दस, और ये हो जाएगा वर्ग संख्या ग्यारह और ये वर्ग संख्या बारह के तत्व डी ब्लॉक तत्व कहलाते हैं।
ठीक है, बाहरी कोश में कितने बताए? एक या दो इलेक्ट्रॉन, और उससे भीतर के में 9 से 18 तक इलेक्ट्रॉन होते हैं। बाहरी कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास एन एस वन से टू तक, और उससे भीतर का N minus one S two, N minus one P six और N minus one D one two ten, यानी डी उपकोश में एक से लेकर कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? 10 तक इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसमें आप देखेंगे जैसे उदाहरण के लिए स्कैंडियम है 21, टिटेनियम 22, वेनेडियम 23, क्रोमियम 24 और मैंगनीज 25, आयरन 26, कोबाल्ट 27, निकिल 28 और कॉपर 29 और जिंक 30। ये तत्व डी ब्लॉक तत्व कहलाते हैं या होते हैं। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे आप तो देखिए 21 का क्या हो जाएगा, one S two, two S two, पहले एस पी डी एफ में करिए, दो आठ कितने हो गए दस, कितना बचा ग्यारह, तो हो जाएगा नौ दो, दो आठ दस दो, दो आठ ग्यारह दो, दो आठ तेरह एक। ध्यान करना क्रोमियम ये अपवाद है, कितना है इसका सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास? दो आठ तेरह एक, पच्चीस का दो आठ तेरह दो, छब्बीस का दो आठ चौदह दो, दो आठ पंद्रह दो, अट्ठाईस का दो आठ सोलह दो, उनतीस का अपवाद है कॉपर, तो दो आठ अठारह एक और जिंक का दो आठ अठारह दो। तो आप देखिए यहां पर सबसे बाहरी कोश में कितने हैं? एक, एक या दो, ठीक है, और उससे भीतर के में कितने हैं? नौ से लेकर अठारह तक। क्लियर हो गया? जब हम इनका एसपीडीएफ में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो one S two, two S two, two P six, तीसरे में नौ इलेक्ट्रॉन है तो इसमें आ जाएगा three S two, three P six और थ्री डी वन इलेक्ट्रॉन, और चौथे में फोर एस टू। अब यहां पर देखिए इनमें फोर एस टू आएगा लेकिन थ्री डी में टू, यहां पर फोर एस टू आएगा लेकिन थ्री डी में थ्री इलेक्ट्रॉन, यहाँ तेरह हैं तो थ्री डी फाइव और फोर एस वन, यहाँ पर थ्री डी फाइव लेकिन फोर एस टू, यहाँ पर थ्री डी सिक्स लेकिन four S two, three D seven और four S two, three D eight four S two, three D ten आएगा यहाँ पर और four S one, three D ten और फोर एस टू। बाकी एज इट इज है, अपने आप कर लेना पूरा। समझ आ गया? एक बार फिर ध्यान करिए, वे तत्व जिनमें अंतिम या विभेदी इलेक्ट्रॉन सबसे बाहरी कोश के एक भीतर के, सबसे बाहरी कोश से एक भीतर के, अर्थात एन माइनस वन कोश के डी उपकोश में अंतिम इलेक्ट्रॉन प्रवेश करते हैं, वो कहलाते हैं डी ब्लॉक तत्व। इनके सबसे बाहरी कोश में एक या दो इलेक्ट्रॉन और उससे भीतर के कोश में 9 से 18 तक इलेक्ट्रॉन। देखिए सबसे बाहरी कोश में एक या दो इलेक्ट्रॉन है और उससे भीतर के में 9 से 18 तक इलेक्ट्रॉन है। सबसे बाहरी कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास एन एस वन होगा या एन एस टू होगा, वहाँ पर भी देख लीजिए चेक करके। उससे भीतर के कोश में क्या होगा, N minus one S two, N minus one P six, N minus one D one two ten. आप यहाँ पर देखेंगे सबसे बाहरी कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वही है, एन एस वन है, एन क्या है सबसे बाहरी कोश, या एन एस टू है, और उससे भीतर के में N S two, N minus ये फोर है तो ये थ्री हो गया, तो three S two, three P six और थ्री डी वन, यहाँ टू थ्री फोर इस तरीके से नोट करिए। दीर्घाकार आवर्त सारणी में ये जो डी ब्लॉक तत्व हैं इनको संक्रमण तत्व या ट्रांजिशन एलिमेंट भी कहते हैं, संक्रमण तत्व या ट्रांजिशन एलिमेंट भी कहते हैं। और इनकी चार श्रेणियाँ होती हैं। वो चार श्रेणियाँ कौन-कौन सी होती हैं? नंबर एक है थ्री डी श्रेणी या थ्री डी सीरीज, दूसरी है four D series, five D series और सिक्स डी सीरीज। दीर्घाकार आवर्त सारणी में जो डी ब्लॉक तत्व हैं उनको संक्रमण तत्व भी कहते हैं या ट्रांजिशन एलिमेंट भी कहते हैं। और इन संक्रमण तत्वों की चार श्रेणियाँ होती हैं। कौन सी हैं वो चार श्रेणियाँ? थ्री डी श्रेणी या three D series, four D series, five D series और सिक्स डी सीरीज। वे तत्व जिनमें अंतिम या विभेदी इलेक्ट्रॉन तीसरे कोश के डी उपकोश में प्रवेश करते हैं वो कहलाते हैं थ्री डी श्रेणी। जिनमें चौथे कोश के डी उपकोश में अंतिम इलेक्ट्रॉन प्रवेश करते हैं वो कहलाते हैं फोर डी सीरीज। और जिनमें अंतिम या विभेदी इलेक्ट्रॉन पाँचवें कोष के डी उपकोष में प्रवेश करते हैं, वो कहलाते हैं फाइव डी सीरीज। और जिनमें छठे कोष के डी उपकोष में अंतिम इलेक्ट्रॉन या विभेदी इलेक्ट्रॉन प्रवेश करते हैं, वो कहलाते हैं सिक्स डी सीरीज। कौन कौन से होते हैं ये, इनको भी ध्यान कर लीजिए। ये जो थ्री डी सीरीज है, इसमें स्कैंडियम 21 से लेकर जिंक 30 तक के तत्व हैं। इसके नीचे ये येट्रियम है, लेंथेनम सत्तावन व हाफनियम बहत्तर से लेकर, अच्छा ये तीसरा हो गया, येट्रियम 39 है, इससे लेकर और यहां कैडमियम तक है। कैडमियम होता है 48, लेंथेनम सत्तावन व हैफनियम, हाफनियम जो भी बोले बहत्तर से लेकर एच जी मरकरी है, परमाणु क्रमांक 80। और लास्ट की सिक्स डी सीरीज है एक्टिनियम 89 व रदरफोर्डियम 104 से लेकर 112 अन अन बीएम, अन अन बीएम, आईयूपीएसी पद्धति के अनुसार नाम है इसका ये 112। ये चार सीरीज हैं, समझ में आ गया? तो आप देखिए, देखिए अब आइए, अब आपको बताते हैं एफ ब्लॉक तत्व। एफ ब्लॉक तत्व वे होते हैं जिनमें अंतिम इलेक्ट्रॉन या विभेदी इलेक्ट्रॉन एन माइनस टू, अर्थात जो दूसरा भीतर का होता है एन माइनस टू कोष के एफ उपकोष में प्रवेश करते हैं अंतिम इलेक्ट्रॉन, वे कहलाते हैं एफ ब्लॉक तत्व। दीर्घाकार आवर्त सारणी में एफ ब्लॉक तत्वों की दो श्रेणियां होती हैं। एक तो होती है फोर एफ सीरीज या फोर एफ श्रेणी, जिसको लैंथेनाइड श्रेणी भी कहते हैं, लैंथेनाइड सीरीज, और दूसरी है फाइव एफ श्रेणी या एक्टी। दीर्घाकार आवर्त सारणी में एफ ब्लॉक तत्वों की दो श्रेणी होती हैं, जिनको क्रम से फोर एफ श्रेणी या लैंथेनाइड सीरीज और फाइव एफ श्रेणी या एक्टिनाइड सीरीज कहते हैं। लैंथेनाइड्स में सीरियम अट्ठावन से लेकर ल्यूटेटियम 71 तक के 14 तत्व होते हैं।
और एक्टिनाइड श्रेणी में थोरियम 90 से लेकर लॉरेंसियम 103 तक के ये चौदह तत्व होते हैं। अधिकांश एफ ब्लॉक तत्वों में अंतिम या विभेदी इलेक्ट्रॉन सबसे बाहर से दूसरे भीतर के, अर्थात अगर सबसे बाहर का एन है तो उससे भीतर का सेल हुआ एन माइनस वन, तो ये पहला भीतर का हुआ और दूसरा भीतर का कौन सा हुआ एन माइनस टू। सबसे बाहर से दूसरे भीतर के अर्थात एन माइनस टू कोष के एफ उपकोष में अंतिम या विभेदी इलेक्ट्रॉन प्रवेश करते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि इनके अधिकांश के तीन बाहरी सेल कैसे रहते हैं, इनकम्प्लीट रहते हैं। तो ये तत्व कहलाते हैं एफ ब्लॉक तत्व। एक बार फिर सुन लीजिए, एफ ब्लॉक तत्व कौन से होते हैं? वे तत्व जिनमें अंतिम या विभेदी इलेक्ट्रॉन सबसे बाहरी सेल के दूसरे भीतर के अर्थात एन माइनस टू कोष के एफ उपकोष में प्रवेश करते हैं, वो कहलाते हैं एफ ब्लॉक तत्व। दीर्घाकार आवर्त सारणी में एफ ब्लॉक तत्वों की दो सीरीज होती हैं, जिनको क्रमशः फोर एफ सीरीज यानी लैंथेनाइड सीरीज और फाइव एफ सीरीज अर्थात एक्टिनाइड सीरीज कहते हैं। लैंथेनाइड और एक्टिनाइड सीरीज आप बहुत पहले से सुनते चले आ रहे हैं। लैंथेनाइड सीरीज होती है सीरियम अट्ठावन से लेकर ल्यूटेटियम 71 तक के चौदह तत्व, और एक्टिनाइड सीरीज होती है थोरियम 90 से लेकर लॉरेंसियम 103 तक के। अधिकांश एफ ब्लॉक तत्वों में अंतिम इलेक्ट्रॉन कहां पर प्रवेश करता है? एन माइनस टू सेल के एफ उपकोष में। इसका तात्पर्य ये हुआ कि कुछ अपवाद भी हैं, वो एफ ब्लॉक तत्वों में से कुछ तत्वों के एन माइनस टू सेल के एफ उपकोष में नहीं करते हैं, तभी तो ये वाक्य जोड़ा गया है इसमें। तो ये तत्व कहलाते हैं एफ ब्लॉक एलिमेंट। समझ आ गया?